Namaskar dosto, saving account में आप जब चाहे पैसे जमा भी कर सकते हैं और निकाल भी सकते हैं, लेकिन ये सुविधा पाने के लिए हमें ब्याज का नुकसान झेलना पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहूँगा कि saving account से ज़्यादा ब्याज कहाँ मिलता है। इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए, आप सभी डिटेल पूरी आसानी से जान पाएंगे। इस वीडियो में आप जानेंगे कि सामान्य saving account के मुकाबले ज़्यादा ब्याज आप कैसे पा सकते हैं और पैसा भी जब चाहे तब कैसे निकाल सकते हैं। ज़्यादातर लोग बैंक में रेगुलर saving account खुलवाते हैं, वो भी सरकारी बैंकों में। इनमें सबसे कम ब्याज मिलता है। एग्जाम्पल के लिए आप ले लीजिए भारतीय स्टेट बैंक, जिसमें saving account पर आपको दो पॉइंट पिछहत्तर प्रतिशत का ब्याज दर मिल रहा है इस करंट ईयर में। इसके बाद पंजाब नेशनल बैंक, जिसमें आपको तीन परसेंट का ब्याज मिल रहा है, और बैंक ऑफ बड़ौदा, इसमें भी आपको तीन परसेंट का ही ब्याज मिल रहा है। लेकिन सरकारी क्षेत्र के संस्थानों में सबसे अच्छी ब्याज पोस्ट ऑफिस के saving account पर मिलती है। इसमें फ़िलहाल लगभग चार प्रतिशत का ब्याज मिलता है। थोड़ी डिटेल जान लेते हैं private bank और small finance bank के बारे में। प्राइवेट बैंकों में सरकारी बैंकों के मुकाबले ज़्यादा ब्याज मिलता है। private bank अपने लोन ज़्यादा ब्याज पर देते हैं, इसलिए ये अपनी लागत के मुकाबले लाभ का अनुपात बेहतर बनाए रखने में कामयाब रहते हैं। इससे वो अपने जमाकर्ताओं या ग्राहकों को ज़्यादा ब्याज देने में भी सफल होते हैं। बैंकिंग प्रतिस्पर्धा में आगे रहने और ग्राहकों को ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ने के लिए भी वह अच्छी ब्याज दर देते हैं। यही बातें स्मॉल फाइनेंस बैंकों के साथ भी लागू होती है। यहाँ मैं कुछ ऐसे बैंकों के saving account की ब्याज दर के बारे में बता रहा हूँ जिनमें सरकारी बैंकों के saving account से ज़्यादा पैसा मिलता है। आप यहाँ स्क्रीन पर सारी डिटेल देख सकते हैं। अब जान लेते हैं इन सभी बैंकों के ब्याज दरों के बारे में थोड़ी डिटेल के साथ। तो सबसे पहले है A U small finance saving bank account की ब्याज दर की। एक लाख रुपए तक खाते में डेली बैलेंस होने पर चार परसेंट सालाना ब्याज दर मिलता है। इसके अलावा एक लाख रुपए से पाँच लाख रुपए तक खाते में डेली बैलेंस होने पर पाँच परसेंट सालाना ब्याज दर मिलता है और पाँच से दस लाख रुपए होने पर छः परसेंट का, दस लाख से पाँच करोड़ तक सात पॉइंट पचपन परसेंट का सालाना ब्याज दर और अंत में पाँच करोड़ से दस करोड़ तक का खाते में डेली बैलेंस होने पर छः पॉइंट पाँच परसेंट का सालाना ब्याज दर मिलता है। इसके बाद है बंधन बैंक। एक लाख रुपए तक खाते में डेली बैलेंस होने पर तीन परसेंट का सालाना ब्याज दर, एक लाख से दस करोड़ तक छः परसेंट सालाना ब्याज दर और दस से पचास करोड़ तक छः पॉइंट पचपन परसेंट का सालाना ब्याज दर और पचास करोड़ से जितना भी अधिक हो खाते में डेली बैलेंस होने पर सात पॉइंट पंद्रह परसेंट का सालाना ब्याज दर मिलता है। इसके बाद अगला है इंडसइंड बैंक के saving account की ब्याज दर। तो एक लाख रुपए तक चार परसेंट ब्याज दर, एक लाख से दस करोड़ तक पाँच परसेंट का सालाना ब्याज दर और दस लाख से ज़्यादा होने पर छः परसेंट का ब्याज दर मिलता है। इसके बाद आता है जना small finance bank. एक लाख रुपए तक खाते में डेली बैलेंस होने पर साढ़े तीन परसेंट का ब्याज दर मिलता है। एक लाख से दस लाख तक छः परसेंट का सालाना ब्याज दर, दस लाख से पचास करोड़ तक सात परसेंट और पचास करोड़ से ज़्यादा होने पर सात पॉइंट पच्चीस परसेंट का सालाना ब्याज दर मिलता है। इसके बाद आता है आरबीएल बैंक के saving account की ब्याज दरें। एक लाख रुपए तक चार पॉइंट पिछहत्तर परसेंट का सालाना ब्याज दर मिलता है। एक लाख रुपए से दस लाख रुपए तक खाते में डेली बैलेंस होने पर छः परसेंट का सालाना ब्याज दर मिलता है और दस लाख से पाँच करोड़ रुपए तक खाते में डेली बैलेंस होने पर छः पॉइंट पिछहत्तर परसेंट का सालाना ब्याज दर मिलता है। इसी तरह अगला है उत्कर्ष small finance bank. एक लाख रुपए तक खाते में डेली बैलेंस होने पर पाँच परसेंट का सालाना ब्याज दर मिलता है और एक लाख से पच्चीस लाख रुपए तक छः परसेंट का और पच्चीस लाख से ज़्यादा होने पर सात पॉइंट पच्चीस परसेंट का सालाना ब्याज दर मिलता है। और अंत में येस बैंक के saving account की ब्याज दरें वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक लाख रुपए तक खाते में डेली बैलेंस होने पर चार परसेंट का सालाना ब्याज दर मिलता है। एक लाख रुपए से दस लाख रुपए तक चार पॉइंट पिछहत्तर परसेंट का सालाना ब्याज दर मिलता है और दस लाख रुपए से सौ करोड़ तक पाँच पॉइंट पचास परसेंट का सालाना ब्याज दर मिलता है। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं और इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट यानी दूसरे पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि सेविंग बैंक के अलावा आप कहाँ पैसे जमा करके यानी निवेश करके ज़्यादा फ़ायदा ले सकते हैं और आप जब चाहें उसे निकलवा भी सकते हैं। मैं मिलूँगा नई वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।